वाफ़ो इंग्लिज ग्रूओ और दोस्तों कॉमर्सरी इसका 6 नमर का वीडियो है और अगर आप इसके पहले के पाड़ भी देखना चालते हैं तो आपको इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएंगे तो सुरवात करते हैं दोस्तों बात को बिना गुमाइफिरा व मन करता है तो आज हम बात करने हैं मन करता है तो आपको दोस्तों इसका थोड़ा सा ध्यान देना है कि मेरा मन करता है हमारा मन करता है तुम्हारा मन करता है उनका मन करता है इनके साथ आपको फिल लाइक इसका इस्तमाल करना पड़ेगा तो यहाँ पे सबजेक प्लस फिल ल में subject plus don't का मतला होता है do not feel like plus work के ing form plus object का इस्तमाल करना है इसको example से समझते हैं दोस्तों मन करता है कि पढ़ाई छोड़नूं यानि मेरा मन करता है कि पढ़ाई छोड़ दूँं I feel like dropping studies यानि पढ़ाई छोड़ने का मन करता है तो छोड़ने की ing form I feel like dropping studies मन करता है कि जॉब छोड़ दूँ जॉब से परिशान होगे I feel like quitting my job मन करता है कि सब कुछ छोड़के माई के वापीश चले जाओ यह जाते तर मम्मिया और जो wife होती हैं और कहती है I feel like leaving everything and go back to my home next is मन करता है अब देखो आप दोस्तो थोड़ा सा ध्यार नखना है आपको अगर he she name it आए तो आपको feels like लगाना पड़ेगा so subject plus feels like plus ing form plus object यानि जैसे अगर मैं कहूँगा राम का इंगलिश बोलने का मन करता है तो राम feels तो आपको s लगा दे ला है दोस्तों ओके जब भी he she name it आए और negative में आपको does not feel लगा दे ला है subject plus does not feel like plus वर्व के अनि जैसे फॉंग प्लस object इसको example से समझते हैं दोस्तों आज उसका कुछ भी करने का मन नहीं है तो she does not feel like doing anything today और अगर हम इसे यह कहें कि आज उसका आज उसका कुछ खाने का मन है कुछ मन है कुछ खाने का कुछ मन है तो फिर आपको क्या कर अगर यह positive sentence है तो तो आप लगाते जब मन नहीं है और जब मन है तो आपको feels लगाने और doesn't को हटा देना है example ममी का आज पकाने का मन नहीं है तो mom does not feel like cooking today और अगर हम यह बोले कि ममी का आज पकाने का मन है है so mom feels like cooking today okay I hope आपको समझ में आ गया हो next मन नहीं कर रहा है अगर हम present से छोड़ कि अगर हम continuous में चला जाएं तो मन नहीं कर रहा है तो इसमें आपको दोस्तों feeling का इस्तिमाल करना पड़ीगा so मेरा कुछ भी खाने का मन नहीं कर रहा है I am not feeling like eating anything तो दोस्तों आपको क्या करना हो देखो शुरुआ में feel बना फिर feel बना feels और अब बन गया feeling क्योंकि continuous tense है दोस्तों so I am not feeling like eating anything जैसे मेरा English बोलने का मन कर रहा है so I am feeling like speaking English okay इस तरीके से बने हैं कुछ यह उल्टी जैसी महसूस हो रही है I am feeling like throwing up throwing up का मतलब होता है दोस्तों vomit feel करना जब आपको हार मानने का मान हो तो याद रखें कि आप इतने लंबे समय तक रुके क्यों रहे when you feel like giving up remember why you held on so long in the first place तो give up का मतलब होता है दोस्तों हार मानना इसलिए कहते हैं never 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 give up कभी हार ना माने दोस्तों मुझे एक नई dress पर पैसे उड़ाने का मन कर रहा है I feel like splurging on a new dress splurging का मतल होता है दोस्तों फालतों के पैसे उड़ाना पैसे उड़ाना कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैं किसी अजनभी के साथ रह रह रही हूं sometimes I feel like I'm living with a stranger मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरा घूमने का मन नहीं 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 दोस्तों कहीं जाना मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं कहीं दिनों से इस फ्लैट में बंध हूं I feel like I've been cooped up in this flat for days तो cooped up का मतल होता है दोस्तों किसी पिंजरे में बंध रहना पिंजरा जैसा मैं सूस करता है जब मुझे शड़वी हो जाती है तो मुझे खाने का मन नहीं करता when I've got a cold I don't feel like eating तो दोस्तों अगर आपके सीरीज पसंद आ रही है तो हमें comment box में ज़रू बताएं and please subscribe और यूट्यूब चैनल वाफर इंग्लिज ग्रूप बाबाई सिया इंच्याओ